नमस्कार साथियों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है JHARKH EDUCATION HUB के इस यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त रितेश और आज है 29 नवंबर। 29 नवंबर से झारखंड के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन्हें हम लोग देखने वाले हैं और झारखंड के Current Affairs को हम लोग बहुत ही डिटेल में कवर करेंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अगर इस क्लास की बात करेंगे तो ये जो क्लास अभी आप देख रहे हैं ये क्लास कब होती है? तो ये क्लास डेली सुबह 5 बजे होती है। डेली सुबह 5 बजे हम लोग इस क्लास में झारखंड के Current Affairs को देखते हैं। तो इस क्लास को आप लोग डेली देखें, साथ ही साथ इस क्लास को अभी आप लोग लास्ट तक देखें। इस क्लास के लास्ट में हम लोग झारखंड के प्रीवियस डेज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs का रिवीजन भी करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि झारखंड के Current Affairs हमें याद रहे। साथ ही साथ इस क्लास के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो उस क्वेश्चन का आप लोग कमेंट करके आंसर जरूर दें। कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है? तो हम लोग झारखंड के Current Affairs को डेली देखते हैं, उन्हीं Current Affairs में से एक क्वेश्चन इस क्लास के लास्ट में आपसे पूछा जाता है ताकि आपको ये पता चल सके कि आप जो Current Affairs डेली देख रहे हैं वो आपको याद रह रहा है या फिर नहीं रह रहा है। तो आप लोग लास्ट के क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके जरूर दें। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अगर इस क्लास की बात करेंगे तो इस क्लास का पीडीएफ आपको कहां पे मिलेगा? पीडीएफ जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम पे आप लोगों को सभी क्लासेस के पीडीएफ मिल जाएंगे, सभी क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे, अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे, डिटेल्स आपको मिल जाएगी, झारखंड की वैकेंसी के डिटेल्स आपको टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग टेलीग्राम को अभी जाके ज्वाइन कर ले। इस क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए टेलीग्राम का लिंक जो है वो दिया गया है, उस लिंक के थ्रू जाकर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर पाएंगे। साथ ही साथ आप टेलीग्राम ऐप पर जाकर JHARKH EDUCATION HUB ये सर्च करके भी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर पाएंगे। तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को अभी ज्वाइन कर ले। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अब देखिए, हमसे पहले क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि झारखंड के किस जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया जाएगा। तो झारखंड के कौन से जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण किया जाएगा, इसका सही आंसर क्या होगा? झारखंड के रामगढ़ जिले में। कहां पे? रामगढ़ जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया जाएगा, यानी ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रामगढ़। झारखंड के रामगढ़ जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण किया जाएगा। और झारखंड का रामगढ़ जिला ऐसा तीसरा जिला होगा जहां पे मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया जाएगा। झारखंड के दुमका और पलामू दो जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण ऑलरेडी किया गया है और उसका उद्घाटन भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया है। अब हमारे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा यह घोषणा की गई है कि झारखंड के रामगढ़ जिले में झारखंड सरकार के द्वारा मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया जाएगा। ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रामगढ़। आइए जानते हैं इसके बारे में।
तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि झारखंड के रामगढ़ जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया जाएगा और इसकी जो घोषणा है झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा की गई है। झारखंड के दुमका और पलामू जिले में ऑलरेडी मॉडल स्कूल का निर्माण किया जा चुका है और उसका उद्घाटन भी झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया है। अब झारखंड के रामगढ़ जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया जाएगा और कुछ इस तरीके से मॉडल स्कूल का निर्माण झारखंड के रामगढ़ जिले में किया जाएगा, आप ये देख सकते हैं। अब बात आई है रामगढ़ की, तो रामगढ़ जिले में इसका निर्माण किया जाएगा। ये आप मैप में देख सकते हैं, ये है मैप में रामगढ़। रामगढ़ जिले की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए रामगढ़ जो है झारखंड का सबसे नवीनतम जिला है, यानी रामगढ़ जिले की स्थापना सबसे बाद में की गई है झारखंड में। इसकी स्थापना कब की गई है? 2007 में। कब? तो 2007 में रामगढ़ जिले की स्थापना जो है वो की गई है। बात करेंगे रामगढ़ जिले की स्थापना 2007 में तो की गई है, ये तो हम लोग जान गए, लेकिन रामगढ़ जिले की स्थापना कौन से जिले से अलग किया गया है? ये पहले कौन से जिले का पार्ट था? अभी तो रामगढ़ अपना अलग जिला है, लेकिन अलग होने से पहले ये जो है कौन से जिले का पार्ट था, कौन से जिले से रामगढ़ को अलग किया गया है और रामगढ़ जिले की स्थापना 2007 में की गई है। तो ये आप मैप में देख पा रहे होंगे, ये है मैप में हजारीबाग। हजारीबाग का पहले पार्ट हुआ करता था रामगढ़। हजारीबाग से अलग करके 2007 में, कब? तो 2007 में रामगढ़ जिले का स्थापना जो है वो किया गया है। तो हजारीबाग से अलग करके रामगढ़ जिले की स्थापना 2007 में की गई है, यानी झारखंड निर्माण के बाद रामगढ़ जिले की स्थापना की गई है। झारखंड निर्माण के समय रामगढ़ जिला नहीं था, इतना आप लोग याद रखें। यहाँ पे रामगढ़ के बारे में और डिटेल्स दी हुई है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सेक्स रेशियो है जो 921 है। लिटरेसी रेट की बात करेंगे 73.92% यहाँ का लिटरेसी रेट है। तो ये सभी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई है। मेजर मेजर इंपॉर्टेंट चीज क्या है, रामगढ़ जिले की स्थापना कब की गई थी, रामगढ़ जिला कौन से डिवीजन के अंतर्गत आता है। तो रामगढ़ जिला जो है नॉर्थ छोटनागपुर डिवीजन यानी उत्तरी छोटनागपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। यहाँ पे सब डिवीजन की बात करेंगे एक ही है और ब्लॉक की बात करेंगे 6 है। झारखंड का सबसे नवीनतम जिला है रामगढ़, यानी झारखंड के आखिर में कौन से जिले का निर्माण किया गया है, तो सबसे आखिर में, सबसे अंतिम में रामगढ़ जिले की स्थापना ही झारखंड में किया गया है। ये आप इसके 6 ब्लॉक को देख सकते हैं और ये इसके 6 ब्लॉक के पोजीशन है, तो आप लोग इसे याद रखें। I hope आपको अच्छे से सभी चीजें समझ में आ गई होगी। आने वाले टाइम पे रामगढ़ जिले में मॉडल स्कूल का निर्माण किया जाएगा और रामगढ़ झारखंड का वो तीसरा जिला होगा जहां पे मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो झारखंड सरकार के द्वारा किया जाएगा। झारखंड सरकार के द्वारा दुमका और पलामू जिले में ऑलरेडी मॉडल स्कूल का निर्माण जो है वो किया गया है।
तो इतनी चीजें आप लोग याद रखें। चलिए चलते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को अभी प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को भी एक लाइक जरूर कर दे। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक जरूर करें, वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें, एकदम जम के शेयर करना है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में झारखंड में कब से स्कूलों में संविधान सप्ताह को मनाया जाएगा? तो झारखंड के स्कूलों में संविधान सप्ताह मनाया जाएगा, इसकी शुरुआत कब से की जाएगी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसकी जो शुरुआत है वो 28 नवंबर से जो है किया गया है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, 28 नवंबर। झारखंड के स्कूलों में 28 नवंबर से 3 दिसंबर तक, 28 नवंबर से 3 दिसंबर तक संविधान सप्ताह जो है मनाया जाएगा। ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, 28 नवंबर। आइए जानते हैं इसके बारे में। तो झारखंड के स्कूलों में 28 नवंबर से लेकर, कब से लेकर? 28 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक संविधान सप्ताह जो है मनाया जाएगा। इसे लेकर सभी जिलों के डीईओ को पत्र भेजा गया है। डीईओ ये क्या होता है? तो district education officer, district education officer DEO का फुल फॉर्म है। और सभी डीईओ को पत्र जो है भेजा गया है कि झारखंड के सभी स्कूलों में 28 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक क्या मनाया जाएगा? तो संविधान सप्ताह जो है मनाया जाएगा। ठीक है। हाल ही में झारखंड के किस जिले में एक्सपो उत्सव का आयोजन जो है वो किया गया था? देखिए एक्सपो उत्सव की बात करेंगे, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताई है। इसका आयोजन जो है कब किया गया था? इसका आयोजन 24 नवंबर से किया गया था। कहां पे किया गया था? रांची में किया गया था। रांची के मोहराबादी में इसका जो आयोजन है वो किया गया था। ऑप्शन बी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसकी शुरुआत 24 नवंबर से की गई है और जब इसकी शुरुआत की गई थी मैंने उस समय आपको बताया था। अब जो है 24 तारीख से लेकर 24 नवंबर से लेकर 28 नवंबर तक रांची के मोहराबादी में इसका जो है आयोजन किया गया था। अब जो है वो खत्म हो गया। खत्म हो जाने के कारण ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है कि इसकी शुरुआत कब से की गई है, इसे इसका आयोजन कब से लेकर कब तक किया गया है। साथ ही साथ एक्सपो उत्सव की बात करेंगे तो इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस के द्वारा एक्सपो उत्सव की उद्घाटन जो है वो किया गया था। तो देखिए रांची के मोहराबादी मैदान में 24 से लेकर 28 नवंबर तक एक्सपो उत्सव का आयोजन जो है वो किया गया था।
अब जो है बात करेंगे, ये झारखंड का सबसे बड़ा कंज्यूमर मेला है। ये झारखंड का सबसे बड़ा कंज्यूमर मेला है, यानी ग्राहक मेला है। झारखंड का सबसे बड़ा ग्राहक मेला है। कौन सा? एक्सपो उत्सव। कहां पे आयोजन किया गया था? तो रांची में इसका आयोजन किया गया था। रांची के मोहराबादी में इसका जो आयोजन वो किया गया था। तो ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये जो है आपको दोबारा बताया जा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके पूरे पूरे संभावना है कि आने वाले एग्जामों में ये आपको पूछा जाएगा ही। इसके पूरे संभावना है कि ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। कितने दिन के लिए किया गया है, कब से किया गया है, कहां पे किया गया है, तो इन सभी चीजों से जो क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। इसीलिए ये जो है हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप लोग नोट करके रखें। अब देखिए इसकी जो उद्घाटन है वो किनके द्वारा किया गया था? तो इसका जो उद्घाटन है वो झारखंड के वर्तमान राज्यपाल रमेश बेस के द्वारा किया गया था। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में 16 दिवसीय जागरूकता पखवाड़ा का आयोजन जो है वो किया गया है? तो झारखंड के कौन से जिले में 16 दिवसीय जागरूकता पखवाड़ा का आयोजन जो है वो किया गया है? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर होगा सिमडेगा में इसका आयोजन किया गया है। कहां पे? सिमडेगा में जो है इसका आयोजन किया गया है। तो ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सिमडेगा। सिमडेगा में इसका आयोजन किया गया है। आइए जानते हैं इसके बारे में। तो हाल ही में राज्य के सिमडेगा जिले में 16 दिवसीय जागरूकता पखवाड़ा का आयोजन जो है वो किया गया है और इसका जो आयोजन है वो 27 नवंबर से शुरू किया गया है। कब से? 27 नवंबर से शुरू किया गया है। सिमडेगा में 16 दिन के लिए जागरूकता पखवाड़ा का आयोजन जो है किया गया है और हिंसा के विरुद्ध यह जागरूकता पखवाड़ा की शुरुआत जो है वो की गई है। कौन से हिंसा? तो महिला हिंसा के लिए ही इसका जो आयोजन है वो किया गया है। कहां पे? सिमडेगा में महिला हिंसा के विरुद्ध इस पखवाड़ा का आयोजन सिमडेगा जिले में किया गया है। तो आप ये देख सकते हैं, महिला हिंसा के विरुद्ध 16 दिवसीय जागरूकता पखवाड़ा का आयोजन सिमडेगा जिले में जो है किया गया है। सिमडेगा की बात करेंगे, देखिए सिमडेगा का मैप में यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, तो ये समझिए ये है सिमडेगा, झारखंड में ये है सिमडेगा। सिमडेगा की बात करेंगे तो 30 अप्रैल 2001 में सिमडेगा जिले की स्थापना की गई थी। यानी जब झारखंड का स्थापना किया गया था उस समय सिमडेगा जिला था क्या? नहीं था। उस समय सिमडेगा जिला भी नहीं था। झारखंड के स्थापना के बाद सिमडेगा जिले की स्थापना जो है वो किया गया है। 30 अप्रैल 2001 में सिमडेगा जिले की स्थापना जो है वो की गई है। बात करेंगे सिमडेगा की, तो ये कौन से डिवीजन के अंतर्गत आता है? ये साउथ छोटानागपुर डिवीजन यानी दक्षिणी छोटानागपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है।
ठीक है, और क्या देख सकते हैं, तो सिमडेगा की अगर हम लोग पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करेंगे तो 160 है। कितना? 160 है। पूरे झारखंड में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व धनबाद में पाई जाती है और धनबाद का पॉपुलेशन डेंसिटी जो है 1300 है। और सिमडेगा की बात करेंगे 160 है। कितना है? 160 यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी है। और पूरे झारखंड में सबसे कम, सबसे लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी किस जिले की है? तो पूरे झारखंड में सबसे लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करेंगे हम लोग तो वो सिमडेगा की है। हाईएस्ट की बात करेंगे धनबाद, लोएस्ट की बात करेंगे सिमडेगा। यानी झारखंड में किस जिले में सबसे कम जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो झारखंड के सिमडेगा जिले में सबसे कम जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। यहाँ के जनसंख्या घनत्व की बात करेंगे 160, धनबाद की बात करेंगे 1300। धनबाद सबसे हाईएस्ट, सिमडेगा सबसे लोएस्ट। तो दोनों को आप लोग याद रखें, धनबाद और सिमडेगा पॉपुलेशन डेंसिटी के लिए। सब डिवीजन की बात करेंगे एक ही है। ब्लॉक की बात करेंगे टोटल 10 ब्लॉक है। कितने ब्लॉक है? टोटल जो है 10 ब्लॉक है। अब देखिए सिमडेगा की बात करेंगे तो इसको पहले मिटाते हैं और सिमडेगा की बात करते हैं। सिमडेगा जो है दो राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। कितने राज्यों के साथ? दो राज्यों के साथ। इधर कौन सा राज्य है? तो इधर हो गया छत्तीसगढ़ और इधर हो गया उड़ीसा। छत्तीसगढ़ और उड़ीसा दो राज्यों के साथ सिमडेगा जो है अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। तो इसे आप लोग याद रखें। ये सिमडेगा के टोटल 10 ब्लॉक है और ये इसके 10 ब्लॉक की पोजीशन है। तो अगर आप चाहेंगे इन 10 ब्लॉक को नोट करना तो आप नोट कर सकते हैं इन 10 ब्लॉक को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में आयोजित राष्ट्रीय ग्रैपलिंग कुश्ती प्रतियोगिता में झारखंड के टीम ने कितने पदक जो है प्राप्त किए हैं? बात करेंगे राष्ट्रीय ग्रैपलिंग कुश्ती प्रतियोगिता की, तो इसका जो आयोजन है वो उत्तर प्रदेश में किया गया था। इसमें झारखंड की टीम ने 4 पदक प्राप्त किए। कितने? 4 पदक जो है प्राप्त किए हैं। झारखंड की टीम ने इस प्रतियोगिता में 2 सिल्वर मेडल और 2 ब्रॉन्ज मेडल, यानी 2 रजत पदक और 2 कांस्य पदक जो है प्राप्त किए हैं। टोटल की बात करेंगे 4 पदक। ऑप्शन सी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 4। 4 मेडल जो है झारखंड की टीम ने प्राप्त किए। उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया था राष्ट्रीय ग्रैपलिंग कुश्ती प्रतियोगिता और 24 से लेकर 27 नवंबर तक इसका जो आयोजन है वो उत्तर प्रदेश में किया गया था। आप ये देख सकते हैं। अब बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो ये आप मैप में देख सकते हैं, यह है मैप में उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के कैपिटल की बात करेंगे, राजधानी की बात करेंगे लखनऊ। लखनऊ जो है उत्तर प्रदेश का कैपिटल है। लखनऊ कहाँ पे मैप में, तो ये आप मैप में देख सकते हैं। और यहाँ आपको सेंटर में देखने को मिलेगा लखनऊ। पेन कहाँ है?
ये आपको सेंटर में देखने को मिलेगा लखनऊ, और लखनऊ जो है उत्तर प्रदेश की राजधानी है। अब बात आई है लखनऊ की, तो लखनऊ को नवाबों का शहर कहते हैं। नवाबों का शहर लखनऊ। लखनऊ कौन से नदी के किनारे स्थित है? तो लखनऊ जो है गोमती नदी के किनारे स्थित है। किस किस नदी के किनारे? तो यह गोमती नदी के किनारे जो है स्थित है। अब देखिए उत्तर प्रदेश की बात आई है और झारखंड जो है हमारा उत्तर प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करती है। ठीक है, हमारा झारखंड उत्तर प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करती है। कहां पे शेयर करती है? तो आप ये उत्तर प्रदेश का मैप देख रहे हैं, आप मैप में इस वाले पार्ट को देखिए, इस वाले पार्ट में आपको हमारा झारखंड दिखेगा, यहाँ पे आपको हमारा झारखंड दिखेगा। तो यहाँ पे जो है हमारा झारखंड उत्तर प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर कर रहा है। अब झारखंड का कौन सा जिला और उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला आपस में बाउंड्री को शेयर कर रहे हैं? झारखंड और उत्तर प्रदेश तो शेयर कर रहे हैं, हमें ये पता चल गया, लेकिन झारखंड का कौन सा जिला है जो उत्तर प्रदेश के साथ और उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है झारखंड के साथ अपनी बाउंड्री को आपस में शेयर कर रहे हैं? आइए समझते हैं। ये हमारा हो गया झारखंड, और हमारे झारखंड में यहाँ पे है उत्तर प्रदेश। देखिए यहाँ पे कोने में गढ़वा जो है, गढ़वा के पास आपको दिख रहा है उत्तर प्रदेश, तो ये उत्तर प्रदेश हो गया। उत्तर प्रदेश के साथ हमारा गढ़वा जिला जो है बाउंड्री को शेयर करता है। झारखंड का कौन सा जिला? तो झारखंड का गढ़वा जिला उत्तर प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को जो है शेयर करता है। गढ़वा की बात करेंगे, गढ़वा झारखंड का एकमात्र ऐसा राज्य है जो उत्तर प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, यानी झारखंड का केवल एक जिला उत्तर प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। इतना आप लोग समझ गए होंगे। साथ ही साथ गढ़वा जो है टोटल 3 राज्यों के साथ जो है अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, बिहार के साथ, उत्तर प्रदेश के साथ और छत्तीसगढ़ के साथ। और 3 राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री को, अपनी सीमा को शेयर करने वाला ये झारखंड का इकलौता जिला है। झारखंड का इकलौता जिला है। हम लोग झारखंड के बारे में समझ गए कि झारखंड का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के साथ। अब समझते हैं कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है। झारखंड के बारे में समझ गए, गढ़वा, झारखंड का गढ़वा जिला जो है शेयर करता है। अब बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये है उत्तर प्रदेश का मैप। अब इसमें हम लोग देखेंगे कि हमारा झारखंड कहाँ पे है। तो ये रहा हमारा झारखंड, और हमारा झारखंड जो है यहाँ पे है। और उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश का भी एक जिला, हमारे झारखंड का एक जिला, तो उत्तर प्रदेश का भी एक ही जिला झारखंड के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर जो है वो करता है।
सोनभद्रा जिला, सोनभद्रा जिला उत्तर प्रदेश का है और गढ़वा जिला हमारे झारखंड का है। दोनों आपस में बाउंड्री जो है शेयर करती है। तो अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला झारखंड के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, तो उसका सही आंसर होगा सोनभद्रा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए, आपसे पिछले वीडियो में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हाल ही में रांची में कब से राज्य स्तरीय कला उत्सव का आयोजन जो है वो किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा 22 और 23 नवंबर को इसका जो आयोजन है वो किया गया था रांची में। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में लॉजिस्टिक इंडस्ट्रियल हब का निर्माण जो है वो किया जाएगा? तो जो भी इसका सही आंसर होगा उसका आप लोग कमेंट करके आंसर दे और <clears throat> इसके बारे में आप लोग डिटेल में लिखे। देखिए ये कौन से कॉरिडोर के अंतर्गत किया जाएगा इसके बारे में भी लिखे कि किस कॉरिडोर के तहत झारखंड के किस जिले में लॉजिस्टिक इंडस्ट्रियल हब का निर्माण जो है वो किया जाएगा। तो जो भी इसका सही आंसर होगा आप लोग कमेंट करके आंसर दे और उसके बारे में भी आप लोग डिटेल में लिखिए। चलिए झारखंड के प्रीवियस डेज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs का हम लोग रिवीजन करते हैं। हमारा इसमें पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बीआईटी मेसरा का दीक्षांत समारोह का आयोजन जो है वो कब किया गया था? तो बीआईटी मेसरा की बात करेंगे। बीआईटी मेसरा के दीक्षांत समारोह का आयोजन जो है वो 26 नवंबर को किया गया था। कब? 26 नवंबर को। ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करेंगे बीआईटी मेसरा की, ये कहाँ पे है? ये जो है रांची में स्थित है और 1955 में, कब? 1955 में बीआईटी मेसरा को स्टेबलाइज जो है यानी स्थापना जो है किया गया था। हाल ही में कब झारखंड सरकार के द्वारा झारखंड में झारखंड इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी को लागू जो है किया गया है? तो झारखंड सरकार के द्वारा झारखंड में झारखंड इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी को लागू किया गया है। इस पॉलिसी के तहत झारखंड में इलेक्ट्रिक व्हीकल को जो है क्या किया जा रहा है, बढ़ावा दिया जा रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल को झारखंड में बढ़ावा दिया जा रहा है। तो 19 अक्टूबर को झारखंड सरकार के द्वारा झारखंड में इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी जो है उसे लागू किया गया है और इस पॉलिसी के तहत झारखंड में जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल परचेज करेंगे उनको जो है झारखंड सरकार के द्वारा सब्सिडी दी जाएगी। कोई भी अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है परचेज करते हैं झारखंड में तो उन्हें झारखंड सरकार के द्वारा सब्सिडी जो है दी जाएगी। इसके लिए अमाउंट भी फिक्स किए गए हैं कि किस व्हीकल पॉलिसी मतलब व्हीकल के लिए कितना सब्सिडी जो है दिया जाएगा। ऑटो के लिए कितना दिया जाएगा, बाइक के लिए कितना दिया जाएगा, इलेक्ट्रिक बस के लिए कितना दिया जाएगा, इलेक्ट्रिक कार के लिए कितनी सब्सिडी जो है दी जाएगी। तो झारखंड में इलेक्ट्रिक व्हीकल को जो है बढ़ावा दिया जा रहा है इस पॉलिसी के तहत। तो इसे आप लोग देखिए 19 अक्टूबर को इसके पॉलिसी को जो है लागू किया गया है। हाल ही में आईआईटी कानपुर में आयोजित स्पोर्ट्स फेस्टिवल 2022 में झारखंड के अभिजीत कुमार ने कितने पदक जो है प्राप्त किए हैं? झारखंड के अभिजीत कुमार की बात करेंगे तो इन्होंने कितने पदक प्राप्त किए हैं? इन्होंने जो है टोटल 2 पदक प्राप्त किए हैं। ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अभिजीत कुमार की बात करेंगे तो अभिजीत कुमार जो है आईआईटी कानपुर में आयोजित स्पोर्ट्स फेस्टिवल में टोटल 2 पदक जो है प्राप्त किए हैं। तो ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में झारखंड के कितने महिला फुटबॉल खिलाड़ियों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा सम्मानित जो है किया गया है? तो झारखंड के टोटल 6 महिला फुटबॉल खिलाड़ियों को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा सम्मानित जो है वो किया गया है। झारखंड के किस जिले में मिनी सचिवालय का निर्माण जो है किया जाएगा? अगर मिनी सचिवालय की बात करेंगे तो देखिए झारखंड की उपराजधानी दुमका में मिनी सचिवालय का निर्माण जो है किया जाएगा। ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दुमका। दुमका में मिनी सचिवालय का निर्माण जो है वो किया जाएगा। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दुमका। अगर सचिवालय की बात करेंगे तो वो जो है रांची में स्थित है और मिनी सचिवालय की बात करेंगे तो इसका निर्माण झारखंड के दुमका में किया जाएगा। चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको सारे चीजें समझ में आ गई होंगी। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye. Video को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें।